जय हिंद, जय छत्तीसगढ़। आज हम इस वीडियो में बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित टॉपिक विकास की अवधारणा एवं इसका सीखने से संबंध से संबंधित MCQ करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए इसमें पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, जो कि सत्रह नंबर का है। इससे पहले हम लोगों ने एक से लेकर सोलह तक के जो MCQ है इससे पहले वाले वीडियो में कर लिया है, जो कि आपको ईजिली प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो चलिए इसमें सत्रह नंबर वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। वृद्धि और विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सत्य है या है? इसमें देखते हैं, वृद्धि विकास की प्रक्रिया का एक चरण होता है जिसका क्षेत्र असीमित होता है। या असीमित होता है, ये बात गलत है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ऑप्शन। इसमें विकास स्वयं में एक विस्तृत अर्थ रखता है एवं वृद्धि इसका एक भाग होती है, सही बात है। विकास एक सतत प्रक्रिया है जो बालक के परिपक्व होने के बाद भी चलती रहती है, ये बात भी सही है। इसलिए इसका राइट आंसर होगा डी नंबर, बी और सी दोनों। वृद्धि शब्द का प्रयोग खालिस्तान परिवर्तनों के लिए तथा विकास का प्रयोग खालिस्तान परिवर्तनों के साथ साथ खालिस्तान परिवर्तनों के लिए भी होता है। इसका राइट आंसर है सी नंबर। वृद्धि शब्द का प्रयोग परिमाणात्मक परिवर्तनों के लिए तथा विकास का प्रयोग परिमाणात्मक परिवर्तनों के साथ साथ व्यवहारिक परिवर्तनों के लिए भी होता है। सभी बच्चों का स्वस्थ शारीरिक विकास सभी प्रकार के विकास की पहली शर्त है। इसके लिए किन मूल आवश्यकताओं पर ध्यान देना आवश्यक है? पौष्टिक आहार, सही बात है। शारीरिक व्यायाम, सही बात है। मनोवैज्ञानिक सामाजिक आवश्यकताएं, सही बात है। तो इसका राइट आंसर होगा डी नंबर, उपरोक्त सभी। शिक्षण की विभिन्न विधियों के प्रयोग के लिए कौन सी अवस्था सर्वाधिक उपयुक्त है? राइट आंसर है ए नंबर, बाल्यावस्था।
किस अवस्था में बालकों में नई खोज करने की और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है? राइट आंसर है उत्तर बाल्यकाल। किशोरों की सबसे नाजुक एवं संवेदनशील समस्या क्या होती है? यदि इसका राइट आंसर पता हो तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। इसका राइट आंसर है यौन संबंधी समस्या, क्योंकि जो किशोर होते हैं इसी समय इनके शारीरिक विकास बहुत तेज़ी से होने लगता है और शरीर में परिवर्तन दिखाई देने लगते हैं, इसलिए यौन संबंधी समस्या कॉमन बात है। मानव विकास की किस अवस्था के बाद व्यक्ति परिपक्व हो जाता है? राइट आंसर है किशोरावस्था। किशोरावस्था के बाद में मानव का विकास परिपक्व हो जाता है। 12 से 14 वर्ष की आयु के बीच खाली स्थान की अपेक्षा खाली स्थान लंबाई एवं मांसपेशियों में तेजी से वृद्धि होती है और 14 से 18 वर्ष की आयु के बीच खाली स्थान की अपेक्षा खाली स्थान की लंबाई एवं मांसपेशियां तेजी से बढ़ती हैं। दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा कि 12 से जो 14 वर्ष की आयु के बीच में जो लड़कियों का होता है शारीरिक विकास एवं लंबाई बहुत तेज़ी से वृद्धि होता है। तो यहाँ पे देखते हैं हम लोग कि 12 से 14 वर्ष की आयु के बीच लड़कों की अपेक्षा लड़कियों की लंबाई एवं मांसपेशियों में तेज़ी से वृद्धि होती है एवं 14 से 18 वर्ष की आयु के बीच लड़कियों की अपेक्षा लड़कों की लंबाई एवं मांसपेशियां तेज़ी से बढ़ती हैं। इसलिए इसका राइट आंसर होगा बी नंबर। सार्थक अधिगम की प्रक्रिया विकास की किस अवस्था से आरंभ होती है? राइट आंसर है सी नंबर, शैशव अवस्था। किस अवस्था में घनिष्ठ मित्रता की प्रवृत्ति पाई जाती है? राइट आंसर है ए नंबर, किशोरावस्था में। किशोरावस्था में इस समय बालकों की घनिष्ठ मित्रता की प्रवृत्ति पाई जाती है।
मानव विकास की किस अवस्था में बच्चों के सीखने की गति सर्वाधिक होती है? शैशवावस्था। इसका राइट आंसर होगा शैशवावस्था, क्योंकि हम जानते हैं इस समय बालक जो होता है उसमें अनुकरण की आदत होती है, जो जिसके कारण ये बालक बहुत जल्दी बहुत जल्दी सीखते हैं किसी भी चीज़ को। शिक्षा मनोविज्ञान में खाली स्थान में होने वाले मानव विकास का अध्ययन किया जाता है। शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, उपरोक्त सभी। मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मैं भी कुछ हूँ आदि जैसी प्रबल भावनाएं बालक के विकास की किस अवस्था की सूचक होती हैं? राइट आंसर है ए नंबर, किशोरावस्था। किशोरावस्था में ही ये सब प्रश्न उठते हैं। निम्नलिखित में से किस कथन को सीखने के लक्षण के रूप में नहीं माना जाता है, नहीं माना जा सकता? राइट आंसर है बी नंबर, व्यवहार का अध्ययन सीखना है, ये गलत है। बच्चे के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए उसका स्वस्थ शारीरिक विकास एक महत्वपूर्ण पूर्व आवश्यकता है, यह कथन है। राइट आंसर है सी नंबर, सही है, क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों के साथ अंतः संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास और अधिगम के बीच संबंध को सर्वश्रेष्ठ रूप में जोड़ता है? राइट आंसर है ए नंबर, विकास अधिगम से स्वतंत्र है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलिए। और हाँ, यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए।